नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। आज का हमारा विषय नरेगा से संबंधित होगा कि नरेगा में जो आपके पैसे आने वाले हैं अकाउंट में, वो आए हैं कि नहीं आए हैं, कितने आएंगे और कितने दिन तक आएंगे, उन सब का जो पूरा ब्यौरा है वो आप घर पे बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे देख सकते हैं, वो सब की जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से करवाई जाएगी। दोस्तों, हमारे चैनल पे और तरह-तरह की वीडियो भी बनाई जाती हैं, जैसे पीएम आवास सूचना की लिस्ट में अपना नाम कैसे देखें और भी अन्य लाभ वगैरह हमारे चैनल पे सब कुछ प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो जो है वो है नरेगा की लिस्ट में जो आपका नाम है उसमें आपका जो सैलरी है, जो आपका मजदूरी है, वो आया है कि नहीं आया है। सबसे पहले आपको फ़ोन पे क्या ओपन करना है, गूगल क्रोम। गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे ये जो स्पेलिंग है सरकारी वर्दी, आपको यही टाइप करना है फ़ोन पे। ठीक है, इसकी एक एक स्पेलिंग आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा। आप ये जैसे ही टाइप करेंगे अपने फ़ोन की स्क्रीन पे, आपका फ़ोन इस तरीके से एक स्क्रीन शो करेगा। ठीक है दोस्तों, ये सरकारी वर्दी यहाँ पे नीले अक्षर से लिखा हुआ होगा, आपको इस नीले वाले सरकारी वर्दी लिखे हुए अक्षर पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपकी फ़ोन की स्क्रीन पर ये देखिए नीचे जाएं, आगे जाएंगे, आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे तो ये सब ऑप्शंस खुल जाएंगे। Village work development, NREGA work details. तो आपको इसमें ये जो सबसे पहला वाला ऑप्शन है ना, विलेज वर्क डेवलपमेंट, इस वाले ऑप्शन के व्यू मोर पे क्लिक करना है। ये ऑप्शन आप देख रहे हैं विलेज वर्क डेवलपमेंट का, इस ऑप्शन का जो व्यू मोर वाला बॉक्स है आपको इस पे क्लिक करना है। ठीक है, व्यू मोर वाले बॉक्स पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपकी स्क्रीन पे ये पूरा सरकारी वर्दी का खुल जाएगा। इसमें देखेंगे आप तो आपको ढेर सारी जानकारियाँ दी हुई हैं, ग्राम पंचायत से रिलेटेड, नरेगा से रिलेटेड या फिर पीएम आवास से रिलेटेड, राशन कार्ड से रिलेटेड, सब कुछ है इसमें। हिंदी भाषा में लिखा हुआ है, आप इसको इत्मीनान से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। ठीक है, इसको आगे करते रहेंगे, आगे करते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे। देखिए इतनी सारी जानकारियाँ दी हुई हैं, ये सब आपके लिए बेनिफिट दे सकता है, लाभकारी हो सकता है। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे आप कि यहाँ पे अगला जो हमारा स्क्रीन खुलेगा वो कुछ ऐसा होगा जिसमें आपको ये NREGA job card list, all India NREGA record check करें, ठीक है, ये सब आपका दिया रहेगा। आपको कौन से वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, सबसे ध्यान देने वाली बात ये है दोस्तों। तो यहाँ पे जो आपको ऑप्शन क्लिक करना दोस्तों, उसके बाद से यहाँ पे देखिए आप नरेगा का दो देख रहे होंगे, इसमें आपको कौन से वाले पे क्लिक करना है, आपको ये दूसरे वाले पे क्लिक करना है, ऑल इंडिया नरेगा का रिकॉर्ड चेक करें। ठीक है, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, इस वाले ऑप्शन पे आपको नहीं क्लिक करना है, जॉब कार्ड लिस्ट पे आपको क्लिक नहीं करना है, ये दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप जैसे ही इस वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे आपकी फ़ोन की वेबसाइट, आपके फ़ोन पे नरेगा का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो कुछ इस तरीके से खुल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब आप इसको सबसे पहले अच्छे से देखने के लिए अपने फ़ोन को लैंडस्केप मोड में कर लीजिएगा। मान लीजिए आप अपना फ़ोन ऐसे चला रहे हैं तो ये पोर्ट्रेट मोड हुआ, ऐसे सीधे में आपको इसको ऐसे कर देना, लैंडस्केप मोड में कर देना है, ठीक है। लैंडस्केप मोड में करने के बाद सेम टू सेम आपके भी फ़ोन की स्क्रीन ऐसे ही दिखाई देगी। अब आपको आगे क्या करना है, आगे आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे देखेंगे एक सिंपल सा एक सवाल दिया होगा, ये गणित का होगा, आपको जोड़ घटाना कुछ भी दे सकता है, इससे अलग ही देगा, सेम कभी नहीं देगा, ठीक, अलग ही देगा। आप जितने बार खोलेंगे उसकी वेबसाइट उतने बार वो अलग अलग ही देगा। यहाँ पे देखिए दिया हुआ है घटाने के लिए, यहाँ पे हम घटा करके इसको यहाँ पे लिख देंगे, ठीक, इस वाले को घटा के सामने वाले बॉक्स में लिख देंगे और ये वेरीफाई कोड पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ पे इसको घटा दे रहे हैं, उन्नीस में से पाँच घटा करके यहाँ पे लिख दे रहे हैं, ठीक है दोस्तों। ये देखिए हमने लिख दिया यहाँ पे, ये देखिए ये ठीक, ये हो गया। उसके बाद से आपको क्या करना है, ये न्यू, अरे एक मिनट रुक जाइए, आपको ऐसे कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे वेरीफाइड कोड पे क्लिक करेंगे। अब देखिए क्या हुआ कि अब जैसे ही आपने वेरीफाई कोड पे क्लिक किया, उसके बाद से आपके सामने दो ऑप्शन खुल करके आ गए, ये फाइनेंशियल ईयर वाला और ये एक स्टेट नेम वाला। फाइनेंशियल ईयर में आपको जिस साल का देखना है उस पर आप क्लिक कर देंगे, हमें 2023-24 का देखना है उस पर क्लिक करेंगे और स्टेट में आप अपने राज्य का नाम लिखेंगे, ठीक है। फाइनेंशियल ईयर में पहले से सेलेक्ट है, 23-24 का ही हमको देखना है और स्टेट में आप अपने स्टेट का नाम लिख देंगे, आप जिस भी स्टेट से हैं। मेरा उत्तर प्रदेश में लिख रही हूँ, ठीक, आप लिख देंगे। स्टेट का नाम लिखने के बाद से ये देखिए ये ढेर सारे आपके सामने ऑप्शन खुल करके आ जाएंगे। इसमें आर वन फिर are to, मतलब ढेर सारे ऑप्शन है, are to है, ऐसे ऐसे करते करते आपको आर सेवन ढूंढना है, याद रहे आपको आर सेवन ढूंढना है। नीचे जाएंगे नीचे जाएंगे और ये देखिए आर सेवन फाइनेंशियल प्रोग्रेस वाला ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आ गया है। अब आर सेवन में जो पहला वाला एकदम ऑप्शन है फाइनेंशियल स्टेटमेंट, आपको इसी पर क्लिक करना है, ठीक है। एक बार और अच्छे से समझ लीजिए, आपको स्क्रीन पे ये, ये स्क्रीन पे दिखेगा, यहाँ पे आपको आर सेवन देखना है, आर सेवन कहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखिए आर सिक्स के नीचे आर सेवन लिखा हुआ है। इसमें ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए स्क्रीन पर पूरा उत्तर प्रदेश जिले के हर एक जिले का खुल जाएगा रिकॉर्ड। यहाँ पे आपको अपना जिला सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे बहुत छोटा-छोटा दिखाई दे रहा होगा तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर दे रही हूँ ताकि आपको क्लियर दिखाई दे, ठीक है।
ये देखिए आजमगढ़, बांदा, बाराबंकी सबका दिया हुआ है। ये मेरा आजमगढ़ का है तो मैं आजमगढ़ जिला से सेलेक्ट कर रही हूँ। आप अपने ज़िले वाले पर क्लिक करिएगा, ठीक है। फिर जैसे ही मैं आ, उसको ज़िले को सेलेक्ट कर लूँगी, यहाँ देखिए आप, यहाँ पे आपका सब आ रहा है ना, financial performance under NREGA during financial year तेईस चौबीस। यहाँ पे देखिए तेईस चौबीस का ये डिटेल है, डिस्ट्रिक्ट आजमगढ़ लिखा हुआ है और बगल में आपका उत्तर प्रदेश लिखा हुआ है। ये मैं दिखा रही हूँ आपको, ये देखिए बगल में आपका स्टेट भी लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश, आपको ये सारा डिटेल दिखाई देगा। अब क्या करना है आपको, आपको जिला सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना जो है वो ब्लॉक सेलेक्ट करना है, ठीक है ना। ब्लॉक सेलेक्ट करना है, ब्लॉक ये मेरा अहिरौला है, अहिरौला मैं सेलेक्ट कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए ये अहिरौला मैंने सेलेक्ट कर दिया। अब इसके बाद से देखिए ब्लॉक अहिरौला सेलेक्ट हो गया। अब आपको आपका पंचायत सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे पंचायत के ढेर सारे नाम दिए होंगे, ये देखिए मैं बड़ा करके दिखा रही हूँ, अभयपुर, ठीक है, मेरा अभयपुर है तो मैं अभयपुर पे क्लिक करूँ, लेकिन आपको अभयपुर नाम पे नहीं क्लिक करना है। पहले आप नाम पे क्लिक कर रहे थे, अब आपको क्या करना है, आगे बढ़ करके ये यहाँ पे ये जो लाल लाल अक्षर में ये दिखा हुआ ना अंक, इस अंक पे क्लिक करना है। जैसे जो अभयपुर है उसके सामने का, ठीक सामने का अंक क्या था, दो दशमलव दो जीरो, टू पॉइंट टू जीरो, तो इस पे मैं क्लिक करूंगी। आपको भी आपके जो पंचायत होगा, पंचायत के नाम के आगे जाना और जो नंबर दिया हुआ है उस पर क्लिक करना होगा। तो ये देखिए जैसे ही मैंने क्लिक किया ये पूरा डिटेल यहाँ पर आ, आ गया है। यहाँ पे देखिए सब कुछ लिखा हुआ है, स्टेट का नाम लिखा हुआ है, जिले का नाम लिखा गया हुआ है, पंचायत का नाम लिखा हुआ है, ब्लॉक का नाम लिखा गया हुआ है, तेईस चौबीस का डिटेल हम देख रहे हैं ये भी लिखा हुआ है। अब इसके बाद से ये वाला जो ऑप्शन देख रहे हैं आप लोग, वर्क नेम, वर्क नेम में वो चीज़ दी जाती है कि जिस चीज़ पे आप काम हुआ था, जिसका मजदूरी लगा था, वो कौन सा काम था, तो ये काम का भी नाम लिखा रहता है, ठीक है। अब आपको क्या करना रहता है कि यहाँ पे जो वर्क नेम के जस्ट नीचे वाला जो बॉक्स होता है, यहाँ पे जो नंबर रहता है इस पे आपको क्लिक करना रहता है, ठीक है। इस पे अब हम क्लिक कर देंगे, ये जो नंबर है आठ जीरो एक चार, आपके में दूसरा नंबर आएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी स्क्रीन पे, मोबाइल स्क्रीन पे ये खुल जाएगा। ये देखिए खुल रहा है, एक मिनट बस, हाँ खुल गया। अब देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे सारी जो डिटेल हैं अभयपुर पंचायत ग्राम की वो यहाँ पे आ गए हैं। और ये देखिए ये सारे लोगों के नाम हैं, उनकी उपस्थिति है, अनुपस्थिति है, एक दिन की मजदूरी के साथ वो मल्टीप्लाई कर दिया गया तो पूरी उनकी मजदूरी निकल गई है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे ये ये नाम दिया हुआ है, नारायण, रामाश्रे, विक्रम, उर्मिला, मतलब कि सबका नाम दिया हुआ है, ठीक है। ये देखिए सबका नाम दिया हुआ है पहले वाले बॉक्स में। फिर यहाँ पे ये पंचायत दिया हुआ है, अभयपुर, अभयपुर, अभयपुर। और ये सब जो डिटेल है ये अटेंडेंस का डिटेल है कि ये कितने दिन आए हैं काम करने के लिए। ये देखिए ये जो है वो अटेंडेंस का डिटेल है, ये सारी डिटेल जो है वो अटेंडेंस की है कि कितने दिन प्रेजेंट रहे हैं और कितने दिन एबसेंट रहे हैं। जितने दिन की हाजिरी बनी है वो यहाँ पे टोटल काउंट कर दी गई है। और ये एक दिन की मजदूरी है दो सौ तीस रुपये, ठीक है दोस्तों। एक दिन की मजदूरी आपकी 230 है, इसका चार से गुणा कर दिया जाएगा। अब तो गुणा करने पे क्या बनेगा, 920, ठीक है। अब इतने ही अकाउंट में आपके पैसे आने वाले हैं, वो सबके अलग-अलग होंगे, जो जितने दिन आया होगा या जितने दिन नहीं आया होगा उसके हिसाब से वो जोड़ करके आपको मिलता है। अभी देखिए यहाँ आगे की डिटेल में ये बैंक का नाम कौन से अकाउंट में आपके जाएगा, फिर उसके बाद से एड्रेस ब्रांच कोड भी रहता है, ठीक है। यहाँ पे अभी गया नहीं है, वरना ये क्रेडिटेड में आ जाता है और स्टेटस में शो कर देता है। ये ये दोनों बॉक्स आप देख रहे हैं ना, खाली है ना, मतलब अभी आपका आया नहीं है क्योंकि ये अभी जल्दी का हुआ काम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डेट, ये काम कब शुरू हुआ था, ये काम अभी अगस्त में ही शुरू हुआ था जो कि सितंबर तक चला था। ये देखिए यहाँ पे आपको डेट भी पता चल जाएगा कब से लेकर के कब तक काम चला है। तो ये अगस्त से सितंबर तक का ही काम है। ये आपका महीना चल रहा अक्टूबर, हो सकता है नवंबर दिसंबर तक आ जाए क्योंकि सरकारी काम है तो थोड़ा सा टाइम लगता है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आप भी घर बैठे अपने फ़ोन पे देख लीजिएगा। जब जब आपको देखना होगा, कहीं इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं, किसी को कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं, आप घर पे अपने फ़ोन से बैठ करके चेक कर सकते हैं। इस वीडियो को जितनी बार आप देखेंगे उतनी बार, मतलब जब भी आपको चेक करना होगा आप बस इस वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है। इसमें आपको सारा डिटेल मिलेगा। और वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा और ऐसे ही जानकारी वाली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को देखते रहिएगा। धन्यवाद।